शहर के जाने माने रही सहीरा जंद और उनकी पतने सुजादा की चमचमाती महंगी कार बंगाल की एक पुरानी बस्ती के सुनसान गली में एक बेरानक से पुराने मकान के बाहर आकर रुखती है सुजादा ये तुम मुझे किस जगा लेकर आई हो ये तो कोई गरीबों की बस्ती लगती है यहां ऐसा क्या है हिराचंद के कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि सुजादा उसे ऐसी अजीव सी जगा क्यों लाई है जिस मकान में दिन में भी अंधेरा दिख रहा था और दुमा उठ रहा था आप मेरे साथ अंदर चलिए सब समझ जाएंगे यहां अमारी हरसमस्या का समाधान मिलेगा सुजादा और हिराचंद अशंकित कात्मों से उस मकान में दाखिल होते हैं जिसके अंदर हलकी हलकी सी रोश्णी आ रही थी और उस कमरे के अंदर से धुमा उठ रहा था शायद उस कमरे के अंदर आग जल रही थी यह किसकी आवाज है यहां इतना अंधेरा क्यों है और यह धुमा कैसे उठ रहा है मेरा तो यहां दम घुट रहा है सुजाता और हिराचंद ने देरे-देरे कदमों से उस कमरे के अंदर चले गए अंदर वाले कमरे में बिखरे बाल वाली एक खुबसूरत सी बूरी औरत सामने जल रही आग में एक मुर्गी की गर्दन काट कर उसका खून गिरा रही थी और मुर्गी का शरीर जट पटा रहा था ये देखकर सुजाता को रोफ काई आने लगी हिराचंद ने सुजाता की और देखकर कहा तुम्ही मुझे यहां लेकर आई हो और खुद ही खवरा रही हो कौन है ये बैयानक से शकले वाली औरत और हम यहां क्यों आए है अचानक उस औरत ने एक जटके में मुर्गे की बसंदर से अलग कर दी ये देखकर सुजाता के मुझे चीफ भी कर दी और सेट हिराचंद भी सहम गया वो बहुत दरावना नजारा था ये अगोरात आई है ये हमें अपनी काली तंत्र विद्या से संतान सुख प्रदान कर सकती है इसलिए मैं आपको यहां लेकर आई हूँ कैसी बात करती हो जहां बड़े से बड़े डॉक्टर सफल नहीं हुए वहां ये मामुली औरत क्या कर लेगी हीराचंद की बात सुनकर अगोरी ताई ने गुष्से से हीराचंद की और देखकर कहा नादान हीराचंद काली विद्या में इतनी शक्ती है कि मरे को भी जिन्दा कर दे संतान पेदा कराना कौन सा मुश्किल है है? तुम्झे मेरा नाम कैसे पता क्या तुम सच में हमें संतान सुक दिला सकती हो तुम जितनी दौरत मांगोगी मिल जाएगी अगर ये संभव है तो संतान का नाम सुनते ही हिराचंद की आखों में जमक आ गई वह संतान के लिए कुछ भी कर सकता था तुम लोगों को मुझे एक नवजात शिशू लाकर देना होगा मैं उस सिशू की बली चड़ा दूँगे और फिर वही शिशू तुमारे घर में फिर से जन मिलेगा नवजात शिशू की बली का नाम सुनते ही सुजाता और हारी जन डर के मारे सिहार गये पर उनकी आखों में उनकी संतान का सपना ज्यादा बड़ा था वो सफ करने को तयार थे अगोरा ताई आप जैसा कहेंगे हम वैसा करेंगे बस हमें संतान सुक दिला दो बिना वारिस के हमारी दौलत किस काम की संतान सुक के लिए अंधे हो चुके सुजाता और हारी जन अपनी नौकरानी शीला से एक नवजात बच्ची चोड़ी करवा के अगोरी ताई को दे देते हैं उस शिसु की बली से सुजाता गर्ववती हो जाती है देखा आपने अगोरा की तंत्र शक्ती मुझे उस पर पूरा भरोसा था चलो चल कर उन्हें धन्यवाद कहते है हिराचंद और सुजाता अगोरा दाई के पास पहुंचते हैं वो दोनों बहुत खुश थे और अगोरा पर उन्हें अंधविश्वास हो गया था अगोरा दाई आप महांत अंत्रिका है आपने वो चमतकार कर दिखाया जो बड़े-बड़े डॉक्टर नहीं कर सके ये काली विद्या है बेटा अगर तुम दोनों चाहो तुम मैं इस विद्या से तुम दोनों को हमेशा के लिए जवान बना सकती हूँ क्या? सच में ऐसा संभव है? हाँ, बिल्कुल पर इसके लिए तुम्हें जवान लड़के और लड़कियों की बली चड़ानी होगी तुम उन्हें यहां तक लाओ बाकी मैं देख लूँगी जवान रहने की लालच में अंधे सुजाता और हरीचंद एक अनात आश्रमों से हर रोज एक लड़की या लड़के को गोद लेने के बाहने अगोरी के पास बली चड़ानी ले जाने लगे और एक दिर अगोरी ताही ने हिराचंद और सुजाता से इंसानी मांस खाने को कहा पूरी तरह से इंसान से हैवान बन जू कि अब वो दोनों इंसानी मांस खाने के लिए तैयार भी हो गया है ये गर में खून और मांस खाकर तुम लोगों की उम्र भी बढ़ जाएगी खाव इसे सच में ये इंसानी मांस बड़ा स्वादिश्ट है घोरा ने अपनी बातों में फसाकर में उनकी मदद करती थी मगर एक दिन श्रीला को शिकार नहीं मिला मेम साब आज एक भी शिकार हाथ नहीं लगा और मैं बहुत ठक गई हूँ और घर जाकर थोड़ा आराम करना चाहती हूँ कोई बात नहीं श्रीला एक छोटा सा काम है तुम हमारे साथ चलो लोटते में हम तुमें घर चोड़ देंगे जी मेम साब शिला नहीं जानती थी कि शिकार नहीं मिलने से सुजाता और हरी चंद अंदर से बखला गए थे और उनके दिमाग में एक शैदानी चाल चल रही थी सुजाता ये बेहोशी की दवा है शिला के कार में बैठते ही तुम उसे सुगा देना आज हमें इसी की बली देनी होगी इसने हमारे यहां का बहुत खाना खाया अब हम लोग इसे खाएंगे वैसे भी ये आगे चलके हमारे लिए खत्रा बन सकती थी कार में बैठते ही सुजाता शिला को बेहोश कर देती है और वो लोग सीधे अगोरिताई के यहां पहुँच जाते हैं जहां अगोरिताई शिला की बली चढ़ा देती है और तीवे बीटेर उसे मियोच कर खाते हैं अगोरिताई हमको बली चढ़ाते होगे पुरा एक साल हो गया है हमारा बीटा भी साल भरका हो चुका है अब और कितनी बली देनी होगी बस एक आखरी क्रिया और बची है उसके बाद तुम दोनों हमेशा के लिए जवान हो जाओगे कैसी क्रिया अखो रहता है? तीन दिन बाद सूरिक रहन है हमें पास के घने जंगल में एक विशेश क्रिया करनी होगी उसके बाद तुम लोग कभी बूड़े नहीं होगे कितना अच्छा होगा हम हमेशा जवान रहेंगे और सालों साल तक अपनी दौलत से एश करेंगे हाँ, सच कहा अगोरा ताई ने हमारे हर सपने पूरे कर दिये तीन दिन बाद बंगाल के बियाबान जंगल में कोहरे और उस से भीगे पेडों के बीच एक घने बरगत की बेलों पर कटे इंसानी से लटक रहे थे जिसम से खोन टपक रहा था काले जादू का सामान भी रखा था कितनी भयानक जगए है ये हर तरफ कटे हुए सर लटक रहे है थोड़ी देर में सब समझ जाओगे बैट जाओ और मेरे साथ ये मंत्र दोहराओ अगोरा ये कि इन लोगों की कटी हुई गरदेने हैं आप यहां क्या करने वाली हो हिराचंद की बात सुनकर अगोरा जोर जोर से हसने लगी और उसने एक शैतानी हसी हसते हुए हिराचंद की और देखकर कहा तुम जैसे ही लोगों ने अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए इन लोगों की बली चड़वाई है और फाइदा उठाया है अब तुम दोनों आखे बंद करके यहां बैट जाओ और मेरे साथ मंत्रों को दोरा दे जाओ अगोरा ने सुजाता और हरीचंद को वशिकरन मंत्र और काले जादू के इस्तमाल से सम्मोहित कर दिया और देखते ही देखते वो उप्यानक डायन में बदल गई और चेखती हुई बोली अब मैं तुम दोनों की बली चड़ा कर अमर हो जाओंगी क्योंकि तुम लोगों ने सो लोगों की बली का खून पिया है देखते ही देखते उस डायन ने फरसे से एक एकर के सुजाता और हरिजन की गर्दन काट कर जल रही आग में बली चड़ा दी और उनका गर्म खून पीने लगी जब तक तुम जैसे मूर्ख और लालची लोग अपने फायदे के लिए दूसरों को मेरे पास लाते रहेंगे मैं उनका फायदा उठा कर ऐसे ही उनकी बली चड़ाती रहूंगी दरसल अगोरा एक डायन थी और अपना स्वार्थ पूरा करने के लिए उसने हिराचंद और सुजाता की लालच का फायदा उठा कर उनकी भी बली चड़ाती बुरे काम का बुरा ही नतीजा मिलता है अगर आपको हमारी ये कहानी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूले साथ ही ऐसी और नही कहानियों के अपडेट्स बाने के लिए हमारे चैनल अक्शू टीवी को ज़रूर सब्सक्राइब करें